सभी साथियों को मेरा नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज 9 सितंबर के जनसत्ता विश्लेषण में। आइए शुरू करते हैं जनसत्ता विश्लेषण बिना किसी देरी के। प्रथम पृष्ठ में कई राजनीतिक खबरों के साथ साथ खेल जगत की महत्वपूर्ण खबर है और मणिपुर को लेकर खबर है कि मणिपुर की समस्या बढ़ती जा रही है। सुनने में तो ये भी आया है कि वहाँ पे हिंसा कुछ ज़्यादा हो रही है। एन बीरेन सिंह साहब ने केंद्र सरकार की मदद मांगी है। मणिपुर के मुख्यमंत्री हैं एन बीरेन सिंह। मुख्यमंत्री ने कई विधायकों और विधानसभा अध्यक्ष के साथ राजभवन में राज्यपाल से मुलाकात की और एक बैठक की। उन्होंने यह अपील राज्यपाल लक्ष्मण प्रसाद आचार्य को सौंप सौंपे ज्ञापन में की है कि हमें केंद्र की भी हेल्प चाहिए एकता अखंडता को मेंटेन रखने के लिए। कई एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स होते हैं नॉर्थ ईस्ट में प्रिवेलेंट और सरकार को ध्यान देना चाहिए। अगला लेख है पेरिस पैरालंपिक्स से पदकों और पायदान के लिहाज से भारत ने इस बार अच्छा प्रदर्शन करा है और लगभग ट्वेंटी नाइन मेडल्स भारत के पास इस बार आए हैं, जो कि पिछले ओलंपिक्स के से मुकाबले में ज़्यादा हैं। अगर हम ग्राफ देखें भारत के ओलंपिक्स आज तक के और पेरिस ओलंपिक को ख़ास विशेषकर, तो पेरिस ओलंपिक्स जो वर्तमान में चले हैं उनमें भारत ने ट्वेंटी नाइन मेडल जीते हैं। वहीं भारत पहले इक्कीस, बाईस, कभी-कभी तो आठ जीता था पुराने ओलंपिक्स में। तो हमने पैरालंपिक्स में अच्छी ग्रोथ दिखाई है। हालांकि ग्लोबली कुछ अच्छा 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 प्रदर्शन नहीं रहा, क्योंकि चाइना और बाकी कंट्रीज़ ने हंड्रेड प्लस मेडल्स जीते हैं, यूएस ने, फ्रांस, जर्मनी ने। तो हमारा भले ही इनके मुकाबले तो ठीक नहीं है, मगर हमारे हिसाब से जो हमारा पास रिकॉर्ड रहा है तो आठ मेडल्स और अब जाके उनतीस मेडल हमने अच्छा करा है पैरालंपिक्स में। और बढ़ेंगे आगे संपादकीय की ओर और, आज शुरू करेंगे कल्प मेधा से। अमीर और गरीब का फ़र्क कितना नगण्य है, एक ही दिन की भूख और एक ही घंटे की प्यास दोनों को समान बना देती है। खलील जिब्रान साहब ने बहुत अच्छी बात कही है। और आज का संपादकीय है विकसित बनने की चुनौती भरी डगर। यह लेख लिखा है जयंतीलाल भंडारी जी द्वारा। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की उप प्रबंधक निदेशक ने कहा कि भारत हालांकि सत्ताईस तक दुनिया की तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा, लेकिन विकसित भारत के लक्ष्य तक पहुंचने के लिए उसे तेज सुधारों के साथ आगे बढ़ना होगा। इसी तरह विश्व बैंक ने अपनी ताज़ा रिपोर्ट में कहा था कि भारत वर्ष सैंतालीस तक विकसित देश बनाने का संकल्प बहुत चुनौतीपूर्ण है। भारत को मध्य आय के जाल से बाहर निकालना होगा। यह संकल्प कितना चुनौतीपूर्ण है, इसका अंदाज़ा पिछले दिनों नीति आयोग द्वारा प्रस्तुत वर्ष सैंतालीस तक विकसित भारत बनाने के दृष्टिपत्र से लगाया जा सकता है।
अब ये बात हो ही रही है तो मैं आपको बता दूँ एक चीज़, मैंने पहले भी कई आर्टिकल्स में बताया है कि भारत में तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था बनेगा या या ट्वेंटी फोर्टी सेवन तक भारत महागुरु बन जाएगा। और आपको कई आंकड़े भी दिख रहे होंगे ऐसे, मगर वो सही नहीं है। क्योंकि अगर हम इकोनॉमिक्स में जाएँ तो भारत के असल में के शेप्ड रिकवरी चल रही है, वो के शेप्ड ग्रोथ है। के शेप्ड ग्रोथ में क्या होता है कि आपको बड़े क्षेत्र तो उठते हुए दिख रहे होते हैं कि उनमें तो बहुत ग्रोथ हो रही है, आप उनके बैलेंस शीट्स, उनके डेटा देखेंगे, बड़े क्षेत्र, बड़े कॉरपोरेट सेक्टर्स, बड़े मार्जिन और कैपिटल रखने वाले, कैपिटल रखने वाले लोग, उनका तो ग्रोथ दिखेगी, मगर के शेप रिकवरी का, के शेप इकोनॉमी ग्रोथ का एक और एस्पेक्ट ये भी होता है कि फिर एक वर्ग ऐसा होता है जो भले ही अर्थव्यवस्था तो बढ़ रही होती है मगर वो उसका ग्रोथ नीचे जा रहा होता है, और ये जो नीचे जा रहा है ये समय ये है मिडिल क्लास। पुरानी वीडियोस में देख लीजिएगा, मैंने बताया हुआ है इसके बारे में डिटेल में। तो फिलहाल अगर आपको अपने आप से भी अध्ययन करना है तो आप एक बार को K shaped economical growth search करिएगा इंटरनेट पे। K shaped economical growth search करेंगे तो आपको पता लगेगा कि क्या होती है इकोनॉमिकल ग्रोथ। दिख तो रहा होता है ऊपर ऊपर कि हाँ बहुत अच्छी ग्रोथ चल रही है, इंफ्रा बहुत मस्त चल रहे हैं, सब कुछ ठीक चल रहा है, मगर के शेप में जो नीचे वाला कर्व होता है उसमें दिख रहा होता है कि सबका ऐसा है, बेसिकली मिडिल क्लास या वर्किंग क्लास जो कि गर्त पे जा रहा होता है, और यही भारत में हो रहा है। दिख रहा है तरक्की हो रही है, ती, तीसरी बड़ी अवस्था बन जाएगी, मगर इसका दूसरा एस्पेक्ट भी है। और वैसे भी कई आर्टिकल्स ने भारत भारत के बारे में ये कहा है, जैसे कि हाल ही में ब्लूमबर्ग जो कि विदेशी इकोनॉमिकल एनालिसिस फर्म भी है और बहुत बड़ा फाइनेंस जगत का रिसर्च पे काम करते हैं, ब्लूमबर्ग ने कहा है कि भारत की जो ग्रोथ है वो जॉबलेस ग्रोथ हो रही है। मतलब भारत अपने वर्कर्स को जो जो उसकी ह्यूमन कैपिटल है उसका इस्तेमाल नहीं कर पा रहा है। ग्रोथ हो रही है, ये तो मैंने आपको बताया ना, के शेप में दिखेगा या ग्रोथ हो रही है आपको, के शेप इकोनॉमी में दिखता ही है ग्रोथ हो रही है, मगर उस ग्रोथ के बदले जितना रास्ते में जॉब एम्प्लॉयमेंट होता रहना चाहिए वो नहीं हो रहा है। और अभी भी बहुत बड़ा मैन्युफैक्चरिंग सेंटर नहीं बन पाया है भारत। भारत असल में कैपिटल को टैप नहीं कर पा रहा है। भारत में इतने सारे लोग हैं, अगर आप ह्यूमन कैपिटल का सही इस्तेमाल करेंगे तो भारत बहुत बड़ा मैन्युफैक्चरिंग में काम कर सकता है। और भारत ने अभी भी मैन्युफैक्चरिंग को कैप नहीं कर पाया है। मैन्युफैक्चरिंग में अभी भी हम उस स्तर पे नहीं पहुँचे हैं कि हम कह सकते हैं कि भैया हमने इकोनॉमी में ग्रोथ होते होते लोगों को फ़ायदा ही पहुँचाया। देखिए इकोनॉमी में ग्रोथ हो रही है मगर किसी को फ़ायदा नहीं हो रहा है तो कोई कोई मतलब नहीं बनता है। अच्छा आप बोलेंगे सर अभी आप एक तरफ बोल रहे हैं कि कारोबारी और बड़े बड़े बिजनेस बिजनेस हाउसेज हैं वो ग्रो कर रहे हैं, तो सर अगर वो लोग ग्रो कर रहे हैं तो ऑब्वियसली बात है वो भी तो एम्प्लॉयमेंट लोगों को दे ही रहे होंगे ना, तभी तो लोग काम करेंगे उनके यहाँ, काम होगा तभी तो ग्रोथ होगी। नहीं, यही तो नहीं हो रहा है।
प्रॉफिट्स बढ़ रहे हैं, बिजनेस हाउस अर्न ज़्यादा कर रहे हैं, प्राइवेट सेक्टर कमा भी रहा है, मगर उसके प्रोपोर्शन में, उसके प्रोपोर्शन में वर्क नहीं दे रहा है। तभी जॉबलेस ग्रोथ या ह्यूमन कैपिटल का इस्तेमाल करना, कम इस्तेमाल करना कहा जाता है। इसीलिए हम अभी भी मैन्युफैक्चरिंग को लीड नहीं कर पा रहे हैं। मैन्युफैक्चरिंग को हमें आज भी इंपोर्ट कर रहे हैं प्रोडक्ट्स चाइना से। चाइना की पॉलिसी कितनी भी ख़राब हम कहते हैं, मगर अगर आपको कोई भी अखबार उठा लीजिए, गूगल पे चाइना डाल दीजिएगा, तो भारत ने अभी हाल ही में और इम्पोर्ट्स बढ़ा दिए हैं चाइना से, इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स, खिलौनों से लेकर हर चीज़ का। जबकि हम ये मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हैं, क्यों नहीं कर रहे हम उसको नहीं जानते, मगर फ़िलहाल ये कई आर्टिकल्स में मैंने पढ़ा, खुद ब्लूमबर्ग जैसे, आपको ये मत कहिएगा कि ब्लूमबर्ग हिंडनबर्ग है सर, वो तो वैसे ही छापते रहते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। सिर्फ रिसर्च एनालिसिस फर्म होती हैं, वो सिर्फ भारत के लिए नहीं बैठे हैं, ठीक है, वो बैठे हैं विश्व के लिए। वो अपनी रिपोर्ट्स, अपने एनालिसिस जो है पूरे विश्व को देते हैं। रशिया, यूक्रेन, जर्मनी, लोग खरीदते हैं रिपोर्ट्स इनकी, लोग इनकी रिपोर्ट्स पढ़ते हैं, ठीक है। तो वो बायस मत रखिए, आप ही पढ़े लिखे लोग हैं। ग्रोथ हो रही है, हाँ हो रही है, इकोनॉमी में आगे जा रही है, हाँ जा रही है, मगर रियलिटी में ह्यूमन कैपिटल को, वर्कफोर्स को नौकरियाँ नहीं मिल रही हैं, इसीलिए एक वर्ग कमज़ोर होता जा रहा है या बर्डन में दबता जा रहा है। अब इस, इसके लिए एक और एस्पेक्ट मैं आपको बताता हूँ, एक और मतलब एक पॉइंट यहाँ मुझे याद आ गया। Central board of direct taxes का मुझे एक डेटा याद आया। Central board of direct taxes total tax collection कितना हुआ है भारत में? टोटल टैक्स कलेक्शन लगभग पाँच लाख चौहत्तर हज़ार थ्री फिफ्टी सेवन करोड़, जिसमें पाँच लाख चौहत्तर हज़ार में तीन लाख छियालीस, अगर मैं गलत नहीं हूँ, डेटा डैश, और लगभग दो लाख समथिंग, तीन lakh personal income tax, PIT कहते हैं इसको, पर्सनल इनकम टैक्स से अर्न करा है, और दो लाख कॉरपोरेट से। अब समझेंगे आप लोग, कॉरपोरेट ग्रो कर रहे हैं, कॉरपोरेट ग्रो कर रहे हैं क्योंकि उन पर टैक्स भी तो नहीं दे रहे हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, आप गूगल कर लेना, C B central board of direct taxes, C B D T tax collection, आपके सामने डेटा पूरा आ जाएगा ये वाला।
इस समय सारा बर्डन पड़ रहा है किस पे? Personal income tax, working class पे, वर्किंग क्लास पे। इसीलिए के शेप रिकवरी है कि कॉरपोरेट तो ऊपर जा रहे हैं, जो दिखा भी दिया मैंने आपको, भाई टैक्स भी नहीं दे रहे हैं, कमा भी रहे हैं, गवर्नमेंट की स्कीम्स का मज़ा भी उठा रहे हैं, तो इसलिए ऊपर जाते जा रहे हैं। टैक्स लाइबिलिटी भी कम है। देखिए ना, अगर आसान भाषा में आप इतने आंकड़े में नहीं जाएंगे, अगर सरकार ने पाँच रुपये कमाए, पाँच रुपये, आसान भाषा में तीन रुपये जनमानस से लिए हम लोग वर्क, जो वर्किंग क्लास है, और दो रुपये लिए कॉरपोरेट घरानों से, जबकि कॉरपोरेट घरानों से ज़्यादा लेना चाहिए। और दिक्कत है कि कॉरपोरेट हाउसेस कमा तो रहे हैं मगर वो मार्केट में इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं। मार्केट में इन्वेस्ट मतलब मैं शेयर मार्केट में नहीं कह रहा हूँ, मैं इन्वेस्ट कह रहा हूँ कि मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स लगाएं और वर्कफोर्स को नौकरी दे। जबकि अभी हाल ही में रिलायंस ग्रुप ने बयालीस हज़ार लोग को नौकरी से निकाल दिया। ये आपको लिंक करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा दिक्कत कहाँ पे आ रही है। केश एक रिकवरी हो रही है इकोनॉमी की, बिजनेस सेक्टर ग्रो कर रहा है, सरकार की स्कीम सब्सिडीज़ का फ़ायदा उठा रहा है, टैक्स भी कितने दे रहा है, सिर्फ दो रुपये दे रहा है, पाँच रुपये में से दो रुपये दे रहा है। उसके ऊपर लोग को निकाल हो रहा है, लोग ले ऑफ कर रहे हैं। आप देखिए ना, आप इस समय जितनी भी कॉरपोरेट जॉब लोग कर रहे हैं, ले ऑफ हो रहे हैं, मगर कंपनी प्रॉफिट में चल रही है। आपको कह रही है कि ले ऑफ करना है, ये मैं जनरल कह रहा हूँ। इसीलिए रिकवरी दिख रही है इकोनॉमिक्स में कि देश आगे चल रहा है, मगर ये नीचे वाला ग्राफ में वर्कफोर्स आता है वो नीचे जा रहा है, ठीक है ना। और ये हमने हवा में नहीं बताया, टैक्स कलेक्शन बता रहा हूँ। पाँच रुपये टैक्स कलेक्शन हुआ है, तीन रुपये कॉर्पोरेट से हुआ है, दो रुपये आम आदमी से वर्कफोर्स से हुआ है। और हुआ तो है, मगर अगर मैं तो कह रहा हूँ कॉर्पोरेट से तो और कम टैक्स देना चाहिए, एक शर्त पे कि उनसे ये कहा जाए कि अब ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे मार्केट में, प्लांट्स लगाइए, मैन्युफैक्चरिंग हब लगाइए, लोगों को नौकरी दीजिए, लोगों को नौकरी से निकालिए मत, ठीक है ना। ये समस्या है। आगे वापस आर्टिकल पर लौटते हैं। बाकी देखिए विश्व बैंक वगैरह तो बोलते रहते हैं, उनका अपना एनालिसिस होता है। फिलहाल भारत ने दो हज़ार सैंतालीस तक का टारगेट लिया हुआ है। इसमें कहा गया है कि भारत को विकसित देश बनाने के लिए सैंतालीस तक अठारह हज़ार अमरीकी डॉलर की प्रति व्यक्ति वार्षिक आय के साथ तीस लाख करोड़ अमरीकी डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने की आवश्यकता है। गौरतलब है कि पच्चीस अगस्त को प्रधानमंत्री ने मन की बात में कहा कि विकसित भारत की नींव मजबूत हो रही है। उन्होंने कहा कि स्वतंत्रता संग्राम के दौरान जिस तरह की भावना देशवासियों ने दिखाई थी विकसित भारत के लक्ष्य को हासिल करने के लिए ब्ला ब्ला ब्ला। निसंदेह विकसित भारत का संकल्प चुनौतीपूर्ण है, लेकिन असंभव नहीं है।
आगे बढ़ेंगे। इस बजट में विकसित भारत के लिए नौ प्राथमिकताओं को रेखांकित किया गया है, नाइन एजेंडास प्रायोरिटीज़। इसमें सामाजिक न्याय, विनिर्माण विकास, शहरी विकास, ऊर्जा, बुनियादी ढांचा, अनुसंधान और नवाचार और अगली पीढ़ी के लिए सुधार शामिल हैं। इसमें उद्योग, कारोबार, श्रम, कृषि, एमएसएमई, कराधान, शिक्षा एवं स्वास्थ्य, उपभोक्ता ढांचा, वित्त क्षेत्र इत्यादि। वैश्विक क्रेडिट रेटिंग एजेंसी मूडीज़, ये मूडीज़ बेसिकली ये ये सब देखिए इंटरनेशनल रिसर्च फर्म्स होती हैं जो फाइनेंस जगत की होती हैं। इनका काम ही ये होता है कि देश को रेटिंग देना, देश के कारोबारों को रेटिंग देना। क्यों? अब भैया अमेरिका में कोई बैठा है, ठीक है ना, अमेरिका में कोई बैठा हुआ है यहाँ पे, तो उसको ये थोड़ी पता है कि इंडिया में कौन सी कंपनी का क्या क्या टर्नओवर है। अब वो फ़ोन करेगा, भैया क्या आपकी कंपनी चल रही है अच्छी? वो तो ऑब्वियसली होता है, आदमी अच्छा ही बोलेगा, हाँ भैया मेरी कंपनी बहुत मस्त चल रही है, बिल्कुल अरब अरबपति खरबपति हो चुके हैं हम। और वो बोलेगा अच्छा आपका देश में क्या चल रहा है आजकल, बाज़ार वाज़ार ठीक चल रहा है आपका, मैन्युफैक्चरिंग ठीक चल रही है, सरकार ठीक है, ये तो बोलेगा ही आदमी। अगर उस पर कोई कारोबार आ रहा है तो मना थोड़ी करेगा। मगर ऐसे कारोबार नहीं होता। अगर वॉलमार्ट को फ्लिपकार्ट को टेक ओवर करना है तो उसने फ्लिपकार्ट को फ़ोन नहीं करा कि भैया मैं सोच रहा हूँ आपको मैं टेक ओवर कर लूँ और अच्छा ये बताना यार सब कुछ ठीक है इंडिया में, कोई दिक्कत तो नहीं है? ऑब्वियस सी बात है, फ्लिपकार्ट क्या बोलेगा, हाँ सब कुछ ठीक है। अगर कोई अमेरिका से फ़ोन करके बोलेगा आपसे, हाँ बता तो सब सही चल रहा है। इसी चीज़ को बचने के लिए मूडीज़ जैसी कंपनीज होती हैं, ये होती हैं credit rating agency, C R S कहते हैं इन्हें। ये अपनी रिपोर्ट्स देती हैं। अब वॉलमार्ट वगैरह जो बड़ी फर्म्स होंगी ना, या कोई विदेश में किसी भी कोने पे, जर्मनी में मर्सिडीज़ है, बी एम डब्ल्यू है, बी एम डब्ल्यू को अगर अपना पूरा नया मार्केट कैप्चर करना है तो उस देश की पहले रेटिंग देखता है कि उसकी अर्थव्यवस्था कैसी है, उस उस अर्थव्यवस्था में क्या लोग का पेइंग कैपेसिटी है कि नहीं है, है ना। अब ये थोड़ी कि अफ्रीका में जाके अपना प्लांट लगा देंगे या कोई गरीब जगह जाके लगा देंगे जहाँ पे कार सेल ही नहीं होगी, कंपनी लॉस में चली जाएगी। मूडीज़ जैसी कंपनीज़ के थ्रू रेटिंग्स रिपोर्ट्स लेते हैं, ख़रीदते हैं, बहुत महंगी रिपोर्ट्स होती हैं इनकी, बहुत सारी कंपनीज़ हैं, और उसे पढ़ने के बाद डिसीजन लेते हैं, हाँ चलिए इस देश में चले जाते हैं और देश में काम करने लायक व्यवस्था है। तो इन सब का अपना एनालिसिस है। Moody's, S and P, Fitch, Fitch ratings भी है, ने वित्त वर्ष चौबीस पच्चीस के बजट में सराहना करते हुए कहा कि इनके तहत राजस्व घाटा एवं राजकोषीय घाटा कम करने के प्रति दिखाई दिखाई देती है। कहा गया है कि बुनियादी ढांचे नए निवेश पर आवंटन बढ़ाने की नीति लंबी अवधि को आंशिक वृद्धि के लिए सहायक है। मतलब उन्होंने ये कहा है कि बजट में इस बार जो हमारा डेफिसिट है उसे कम करने का प्रयास करा जाएगा। निश्चित रूप से एक विकसित देश बनाने की मद्देनज़र नीति आयोग को रणनीति के मुताबिक भारत को ऊंचे आर्थिक एवं वित्तीय लक्ष्यों की प्राप्ति हेतु निर्यात और निवेश में बड़े स्तर पर वृद्धि करनी होगी। अब ये सब बातें तो ठीक है, कहने में अच्छा लगता है कि भैया लड़का टॉप करेगा, लड़का सीधे सीए बनेगा, डॉक्टर बनेगा। ना ना ना, ऐसे नहीं होता है। नीति आयोग को ये अब प्लानिंग करनी पड़ेगी, कैसे बनेगा आईएएस, कैसे बनेगा सीए बनेगा। इन्वेस्टमेंट, संस्थागत विकास करना पड़ेगा नीति आयोग को देश को आगे ले जाने के लिए। निसंदेह देश की विकसित बनने के लिए कई महत्वपूर्ण सेवाएँ और सुविधाओं की गुणवत्ता बढ़ाने की ज़रूरत होगी। देश में प्रत्येक नागरिक के पास सुविधापूर्ण आवास, चौबीस घंटे बिजली। और देखिए, इकोनॉमिक सबसे बेसिक कॉन्सेप्ट है, अगर आपको देश को आगे बढ़ाना है सबसे पहले आपको उस देश में रहने वाले लोगों को खुश करना होगा। उनकी आय, पर कैपिटा इनकम, उनकी, उनके खर्चे, उनको आपको प्लेजेंट रखना ज़रूरी है, तभी वो वर्कफोर्स कंट्रीब्यूट कर पाएंगे। ये नहीं कि आप उन्हें दो रुपये दे रहे हैं, काम दस का निकाल रहे हैं, या उनके ऐसे ट्रीटमेंट नहीं हो रहा है। रहन सहन से लेकर सुविधाएं अच्छी देंगे, जनता आपको रिटर्न में देगी रिटर्न। देश के शहर और बाज़ारों, व्यापारिक और वित्तीय केंद्रों को दुनिया के सबसे बड़े और शीर्ष केंद्रों के रूप में पहचान दिलानी होगी। मैन्युफैक्चरिंग सेवाओं, अनुसंधान और नवाचार में आगे बढ़ना होगा। एक ऐसी जीवंत ग्रामीण अर्थव्यवस्था बनानी होगी जिसमें ग्रामीण जीवन स्तर शहरी क्षेत्रों के बराबर दिखना होगा। इसमें दो मत नहीं है कि देश को विकसित बनाने के लिए संस्थागत और सामाजिक बदलाव के आधार पर उच्च वृद्धि हासिल करनी होगी, क्रमशः सुधार करने होंगे। देखिए, उसमें ना क्या सॉल्यूशन है, बहुत सॉल्यूशन जरूर है। लेबर रिफॉर्म्स लाइए आप पहले, लेबर रिफॉर्म्स, ह्यूमन कैपिटल का रिस्पेक्ट करना सीखिए, उन्हें स्किल दीजिए, मतलब मैं स्किल नहीं कह रहा हूँ, आप बस स्किल दे के उन्हें नौकरी पर लगा दीजिए। लेबर का रिस्पेक्ट करिए, स्किल दीजिए, उन्हें अपग्रेड करिए, उनकी उनकी इनकम बढ़ाइए। फिर दूसरा, इंस्टीट्यूशनल डेवलपमेंट, गवर्नेंस सही करिए, ब्यूरोक्रेसी को सही करिए, है ना, कॉरपोरेशंस को सही करिए। तीसरा, इंफ्रास्ट्रक्चर, सड़कें, निर्माण, ऑफिस स्पेसेस, आपको ये सब देना पड़ेगा देश को। मॉल, कॉम्प्लेक्स, है ना, infrastructure, airports, metros, railways, connectivity, logistics, ये सब सही करना पड़ेगा। हवा में नहीं अर्थव्यवस्था बढ़ती है आगे, तभी तो इम्बैलेंस क्रिएट हो जाता है। अगर चीज़ें सब सही चलती होंगी तभी तो पॉजिटिविटी रहेगी, पर कैपिटा इनकम बढ़ेगी, वरना सिर्फ एक एक ही वर्ग आगे जाएगा और दूसरा वर्ग हमेशा नीचे रहेगा। बहुत बढ़िया आर्टिकल था, इसमें कई पहलुओं पर ध्यान दिया है और हमको जेंडर वर्कफोर्स, जेंडर इक्वालिटी पे भी ध्यान देना है। कॉम्प्रिहेंसिव प्लानिंग कोई बड़ी बात नहीं है, गवर्नमेंट का सारे संसाधन होते हैं कि इन पे काम कर सके। फिलहाल अब अगले आर्टिकल को बढ़ेंगे, वो है मणिपुर को लेकर। मणिपुर में समस्या बढ़ती जा रही है, हिंसा का संघर्ष अब गृह युद्ध जैसी स्थिति में पहुंच चुका है। वहाँ के मैतेई कुकी समुदायों के आतंकी संगठन ने केवल लक्षित हिंसा बल्कि अत्याधुनिक तकनीक और उपकरणों का उपयोग करने लगे हैं। भाई साहब ड्रोन चला रहे हैं वहाँ पे, मतलब न्यूज़ देखा था, ड्रोन्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, रॉकेट का इस्तेमाल कर रहे हैं, मतलब प्रॉपरली उड़ा रहे हैं चीज़ों को।
जैसे वॉर वगैरह में होता है। मैं डरा डरा नहीं रहा हूँ मतलब ये रियलिटी में हो रहा है। इम्फाल पश्चिम में ड्रोन से बम गिरा कर तीन लोगों की हत्या कर दी गई थी। विष्णुपुर में एक व्यक्ति के घर घुस कर उसकी हत्या कर दी गई थी। रॉकेट से गोले दागे गए जिसमें चार लोग मारे गए। आप ये सब कोई रशिया यूक्रेन के बारे में नहीं सुन रहे हैं, ये मणिपुर है। इस घटना के बाद वहाँ के मुख्यमंत्री ने वहाँ अपना रटा रटाया बयान दे दिया कि हिंसा करने वालों को बख्शा नहीं जाएगा वगैरह वगैरह, उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। यह बात समझ से परे है कि एक राज्य में हिंसा होते सवा साल से ऊपर हो गया, मगर सरकार हाथ पर हाथ धरी बैठी दिखती है। क्वेश्चन मार्क तो है ही। इम्फाल पश्चिम घटना के बाद मुख्यमंत्री ने संकल्प लिया था कि वह किसी भी चरमपंथी संगठन को राष्ट्रीय विरोधी और कट्टरपंथी गतिविधियों नहीं करने देंगे। इसके पहले डर हर घटना के बाद वह दोहराते रहे हैं कि हिंसा को रोकने के लिए सरकार हर संभव प्रयास कर रही है। विष्णुपुर में सबसे अधिक हिंसा हो रही है कि फिर सरकार ने वहाँ क्यों सुरक्षा बलों की तैनाती नहीं बढ़ाई है, ये भी क्वेश्चन मार्क है। अगर वहाँ पे ऐसा हो रहा है तो आप अपनी आर्मी भेजिए, आप पैरामिलिट्री फोर्सेस को भेजिए, क्यों छोड़ रखा है? सवाल ये भी बना हुआ है कि आखिर मणिपुर पर केंद्र सरकार की चुप्पी का राज क्या है? अगर वहाँ के मुख्यमंत्री हिंसा रोक पाने में अक्षम है तो उन्हें बदल देने से संकोच क्यों होना चाहिए? चुनावी रणनीति के तहत भाजपा कई राज्यों में कई बार अपने मुख्यमंत्री बदल चुकी है, फिर मणिपुर के मुख्यमंत्री को इतनी मोह क्यों? मणिपुर की हिंसा को लेकर प्रधानमंत्री तक पर सवाल उठते रहे हैं, आखिर वह चुप क्यों हैं? बहुत सी चीज़ें हैं। ये अगला आर्टिकल आप पढ़िएगा, दक्षेस से उम्मीद। ये चलिए मैं ही पढ़ लेता हूँ। मैंने एक वीडियो बनाई थी इस पर, साउथ एशिया भारत का बहुत ही महत्वपूर्ण है डिप्लोमेसी में। कुछ वर्ष पहले तक दक्षिण एशिया क्षेत्रीय सहयोग संगठन एस सी ओ यानी दक्षेस या सार्क के तहत इसमें शामिल देशों के बीच आपसी साझेदारी से लेकर वैश्विक मामलों पर रुख तय करने की समझ बनती थी। मगर पिछले कुछ वर्षों के दौरान दक्षिण एशिया देशों के बीच कूटनीतिक और अन्य मसलों पर जैसे हालात पैदा हो गए हैं, उसमें धीरे धीरे एक तरह की अघोषित दूरी बनती हुई दिख रही है। हाँ, साउथ ईस्ट एशिया में आजकल ना कुछ गड़बड़ चल रहा है। नतीजा ये हुआ है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर होने वाले उतार चढ़ाव में एक अहम भूमिका निभाने वाले दक्षेस करीब एक दशक से निष्क्रिय पड़ा हुआ है। समस्या ये पैदा हो गई है कि इसमें शामिल देशों में अगर कोई बड़ी समस्या भी खड़ी हो जाती है तो अब आपसी सहभागिता से कोई हल निकलने या उसमें मदद करने की गुंजाइश लगभग ठप पड़ गई है। जबकि पड़ोसी देशों के बीच अच्छे संबंध या कूटनीतिक स्तर पर एक परिपक्व समझदारी कायम हो तो किसी जटिल समस्या से समाधान की राह खोजने में मदद मिलती है। शायद इसी को ध्यान में रखते हुए बांग्लादेश में व्यापक उथल पुथल के बाद गठित अंतिम सरकार के प्रमुख मोहम्मद यूनुस ने कहा कि दक्षिण एशिया सहयोग संगठन आसियान के मकसद को बहाल करने से कोई क्षेत्रीय समस्याओं का हल निकालने का रास्ता आसान हो जाएगा। मैंने शायद स्टार्टिंग में गलती से एस सी ओ बोल दिया था, मैं क्षमा चाहता हूँ, वो आसियान होगा।
आसियान के बारे में अगर आपको और जानना है, मैंने ना इंडियन एक्सप्रेस वाला जो वीडियो था, इंडियन एक्सप्रेस वाला वीडियो कौन सा था, सात तारीख वाला, उसमें थोड़ा बताया हुआ है मैंने इस मैटर के बारे में भी। फिलहाल कंक्लूजन ये है कि साउथ ईस्ट एशिया में अभी कुछ अच्छा ठीक नहीं चल रहा, हालाँकि भारत हर संभव प्रयास कर रहा है अपने दोस्तों को जोड़ के रखने में, साउथ ईस्ट एशिया में सारे देशों को अपने साथ। ग्यारह सात तारीख वाला इंडियन एक्सप्रेस का वीडियो देख लेंगे, आपको और समझ में आ जाएगा। चुनौती है, चिंता है, मगर यही कूटनीति होती है, हर वक्त को बाजी बना के अपने हित में लाना ही डिप्लोमेसी का खेल है। बाकी यहाँ पे विश्व युद्ध को लेके एक पूर्व सैनिक साहब के बारे में है, जो कि चरण सिंह सौ साल के हुए। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान अब सेना में अपनी सेवाएँ देने वाले और प्रतिष्ठित बर्मा स्टार पुरस्कार सम्मानित लांस नायक चरण सिंह सेवानिवृत्त सौ वर्ष के हो गए हैं। सेना ने शनिवार को हिमाचल प्रदेश में उनके घर पर उनके सेवा सौवां जन्मदिन मनाया। एक वरिष्ठ अधिकारी ने रविवार को कहा कि सात सितंबर उन्नीस सौ चौबीस को जन्मे सिंह की सेना में सफ़र छब्बीस अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को फिरोजपुर छावनी पर शुरू हुआ था। सिंह ने सेना में अपने शानदार कार्यकाल में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान आर्मी सर्विस कोर के साथ काम किया। तो बहुत बड़ा इतिहास रहा है। अब सोचिए, अभी अगर आपको लगता है ना हमारी जनरेशन कोई जनरेशन इतनी फ्यूचर वाली नहीं है, जबकि आपकी जनरेशन जो है आज़ादी जिन लोगों ने दिलाई थी लगभग वो लोग कुछ तो जिंदा ही हैं, ठीक है। तो कोई आज़ादी ज़्यादा पुरानी बात भी नहीं है। मैं ईयर वाइज नहीं कर रहा हूँ, मैं बस एक अंडरस्टैंडिंग के रूप में कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। छोड़िए, अब कुछ लोग अन्यथा मतलब निकाल लेंगे। सर सौ साल हो गए अब आप बोल रहे हैं, सॉरी पचहत्तर पचहत्तर साल हो गए, चौहत्तर साल हो गए, आप बोले कल की बात है। उन्होंने कहा कि लांस नायक चरण सिंह की शताब्दी मनाना भारतीय सेना द्वारा यह संदेश देने का एक तरीका है कि जो एक बार सैनिक बन जाता है वह हमेशा सैनिक ही रहता है। और ये अच्छी बात है, देश में अभी भी ऐसे लोग जीवित हैं जिन्होंने अपनी सेवाएं दी हैं, विश्व युद्ध में दी हैं। आगे बढ़ेंगे खेल जगत की खबरों की ओर नज़र डालते हुए। पैरालंपिक में सब कुछ ठीक चल रहा है और अच्छा प्रदर्शन रहा भारत का। साथ ही साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हुए आगे लेते हैं। कल फिर आएंगे नई वीडियो के साथ, जुड़े रहिए और डेली विजिट करिए। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।